नमस्कार दोस्तों, रोड फेसिंग घर देख रहे थे तो आपके लिए ये आज 200 फीट एयरपोर्ट रोड जो कि आप देख रहे हैं न्यू चंडीगढ़ से ज़ीरकपुर को जाता हुआ, तो वहीं पे हमारी आज की प्रॉपर्टी रहने वाली है। जो हमारे दोस्त कह रहे थे कि हमें ऐसी प्रॉपर्टी दिखाएं जो हमारे कमर्शियल और रेजिडेंशियल पर्पज से यूज हो, तो उनके लिए उनकी स्पेशल डिमांड पे आज का ये घर। तो दोस्तों आज का आपका आलीशान घर आप ये देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा घर आपका ये। अगर हम एलिवेशन की बात करें तो टफन ग्लास आपको दोनों ही फ्लोर्स पे मिलते हैं। ऊपर की अगर हम बात करें तो ऊपर जाके हम आपको डिस्क्राइब भी करेंगे चीज़ों को। आप फ्रंट का अगर मैं पोर्शन की बात कर लूँ तो ऊपर आपको एक बहुत ही प्यारा सा फ्रेम और लाइट वर्क, और आप ये देख सकते हैं HPL sheets जो है वो यूज़ की गई हैं यहाँ पे, जो कि इसको ओवरऑल जो है बहुत ही प्यारा बनाती है यहाँ पे। और बात कर लें अब साइज़ की भी, तो 30 फीट का इसका जो है वाइड फ्रंट रहने वाला है, 75 फीट की इसकी जो है वो आपको डेप्थ मिलने वाली है। और टोटल साइज की बात कर लें, 250 गज के साइज में आपका ये घर यहाँ पे मिलता है आपको। फ्रंट आप ये देख सकते हैं, आपको जो है आयरन ग्रिलिंग मिलती है, और इधर भी आप देख सकते हैं नीचे आपको जो है टाइल्स वर्क यहाँ पे देखने को मिलता है। तो कुल मिला के ओवरऑल एक बहुत ही प्यारे एलिवेशन के साथ। तो दोस्तों बात कर लें अपने घर के सामने जो हमें रोड मिलने वाला है, तो वाइड रोड रहेगा आपका ये 30 से 35 फीट का। और उसी के सामने हम बात कर लें यहाँ पे पार्किंग भी आपको मिल जाती है यहाँ पे गाड़ियों के लिए। और उसके सामने अगर बात करें तो आपको यहाँ पे एक पार्क भी मेंटेन्ड जो है वो गवर्नमेंट की तरफ से ही दिया जा रहा है आपको यहाँ पे। बिल्कुल आपका ये घर आपका एयरपोर्ट रोड फेसिंग रहेगा। ये इस तरह की प्रॉपर्टी बहुत रेयर हमारे पास आती है, जहां पे दोनों ही तरह से हम प्रॉपर्टी का यूज़ कर सकते हैं, चाहे हम इसको कमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू से यूज़ करें, चाहे हम इसको रेजिडेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ज़्यादा देर ना करते हुए आइए ये चलते हैं आपको घर के अंदर भी। तो सबसे पहले बात कर लें गेट की भी, तो इस तरह से आपका डिज़ाइनर गेट जो है वाइट फ्रंट में रहेगा आपका। और पिलर्स की बात कर लें तो स्मार्ट से पिलर्स जो है वो आपको मिलते हैं। लैंप्स भी आप देख सकते हैं दोनों ही तरफ आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। और फ्रंट सारा जो है आपका ऑलमोस्ट जो है वो ग्रिलिंग, आयरन ग्रिलिंग जो है वो मिलती है। आइए दोस्तों अब बात करते हैं अपने पार्किंग एरिया की भी। तो आप ये देख सकते हैं आपकी एक SUV car यहाँ पे इजीली यहाँ पे पार्क हो जाएगी। और इसी के साथ बात करें ऊपर सीलिंग की भी, तो आप ये देख सकते हैं बहुत ही शानदार आपको सीलिंग यहाँ पे जो है वो मिलती है लाइट वर्क के साथ। अब लिए चलते हैं आपको इस जगह की तरफ भी। तो यहाँ पे जो है आपको काफ़ी स्पेस मिल जाता है, तो टू व्हीलर्स वगैरह आप यहाँ पे भी आराम से यहाँ पे पार्क कर सकते हैं। और सामने मिलता है आपको आपका गार्डन, तो इस तरह से आपको जो है गार्डनिंग के लिए जगह मिल जाती है। तो मैं आपसे क्षमा भी चाहूँगा, अभी इस घर का जो है वो काम अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, तो आप ये लेके चलिए कि 15 से 20 दिन यहाँ पे और लगेंगे अभी, तो ये आपका रेडी हो जाएगा। दिखाने का पर्पस सिर्फ ये है कि यहाँ पे रोड फेसिंग बहुत रेयर प्रॉपर्टीज होती हैं, तो ये बनते बनते ही प्रॉपर्टीज जो हैं वो सेल हो जाती हैं। तो अब बात करते हैं अपने इस welcome wall की भी, जो आपको बना के यहाँ पे दिया जाएगा। और अब लिए चलते हैं आपको घर के अंदर। तो सबसे पहले बात करेंगे हम अपने मैश डोर की। तो आप ये देख सकते हैं एक 8 फीट हाइट का डिजाइनर डोर, मैश डोर आपको मिलता है यहाँ पे। और आप इसका हैंडल देख सकते हैं, बहुत ही शाही फीलिंग यहाँ पे आती है आपको यहाँ पे इस हैंडल को देख के। अब बात करेंगे अपने हम मेन डोर की भी। तो मेन डोर आप ये देख सकते हैं, 8 फीट हाइट का एक डिजाइनर डोर आपको यहाँ पे मिल जाता है। जैसे ही हम अंदर घर में अंदर एंटर करते हैं तो एक आपको welcome wall जो है यहाँ पे भी आपको दी जा रही है। तो दोस्तों आइए लिए चलते हैं आपको अपने लिविंग रूम की तरफ। तो आप ये देख सकते हैं काफी स्पेशियस आपका जो है लिविंग रूम आपको मिलता है यहाँ पे। तो ग्लास वर्क आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। आप ये पैनल देख सकते हैं, इस तरह से आपको जो है अलमीरा यहाँ पे दी जा रही है और डिजाइनर आपको जो है यहाँ पे वॉल मिलती है। लाइट वर्क आप ये देख सकते हैं और ऊपर फॉल सीलिंग भी देखिए, बहुत ही शानदार डिजाइन में आपको फॉल सीलिंग यहाँ पे मिलती है। एलईडी लाइट्स और भी आपको जो है ग्लास वर्क जो है वो करके दिया जा रहा है। और साइड में आपका जो है यहाँ पे भी आपको एक अलमीरा यहाँ पे भी मिल जाती है। वॉशरूम यहाँ पे मिलेगा जो कि आपका कॉमन रहेगा आपका लिविंग रूम से और आपके गेस्ट रूम से। तो काफी स्पेशियस जो है वो आपका वॉशरूम आपको मिलता है यहाँ पे। आइए अब लिए चलें आपको गेस्ट रूम की तरफ भी। तो गेस्ट रूम का भी आप साइज देख सकते हैं, तो काफी स्पेशियस जो है वो आपका ये गेस्ट रूम भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। और साइड में आप ये देख सकते हैं बहुत ही शानदार आपको यहाँ पे डिजाइन देखने को मिलेगा, काम देखने को मिलेगा। यहाँ पे बीच में आपको जो है वॉलपेपर यहाँ पे दिया जा रहा है। एसी फिटिंग जो है पूरे ही घर में आपको मिलती है। और ऊपर फॉल सीलिंग की बात कर ली जाए तो एक शानदार फॉल सीलिंग यहाँ पे भी आपको मिल जाती है। पार्टीशन आप ये देख सकते हैं, वुडन का पार्टीशन आपको देखने को मिलेगा आपके लिविंग रूम और आपके गेस्ट रूम में भी। तो दोस्तों अब ये चलते हैं आपको हम आपके बेडरूम की तरफ। तो इस तरह से आपका जो है बेडरूम यहाँ पे मिलता है आपको। तो काफी स्पेशियस आपका ये बेडरूम भी यहाँ पे रहेगा। वॉल की बात कर लें तो एक डिजाइनर वॉल हमें मिल जाती है यहाँ पे। ऊपर फॉल सीलिंग भी देख सकते हैं, डिजाइनर फॉल सीलिंग रहेगी आपकी। एलईडी पैनल की बात कर ली जाए तो एक वाइड एलईडी पैनल जो है वो आपको दिया जा रहा है यहाँ पे। और बात कर लें अब अपने यहाँ पे ग्लास की भी, तो स्लाइडर आपका ये ग्लास रहेगा, आप इसको ओपन भी कर सकते हैं, एक्सेस भी रहेगा आपका यहाँ से बाहर का। अब ये चलते हैं आपको आपके वॉशरूम की तरफ। तो वॉशरूम का भी आप स्पेस देख सकते हैं। वॉशरूम आपका सेम रहेगा जो आपको आपके लिविंग एरिया से कनेक्टेड रहेगा और इस बेडरूम से भी कनेक्टेड रहने वाला है। तो दोस्तों आइए लिए चलें आपको हम अब आपके किचन की तरफ भी। तो दोस्तों आप ये किचन का स्पेस देख सकते हैं, तो काफी स्पेशियस आपका ये किचन भी आपको मिलता है यहाँ पे। और सबसे पहले बात करेंगे आपके ब्रेकफास्ट टेबल की जो आपको यहाँ पे मिलने वाला है। और एक शानदार किचन आप ये देखिए, बहुत ही प्यारे डिजाइन में बना हुआ आपका ये किचन। तो बात कर ले सबसे पहले कैबिनेट्स की, तो कैबिनेट्स आप ये देख सकते हैं, हाइड्रोलिक कैबिनेट्स भी आपको यहाँ पे साथ ही में मिलने वाले हैं। नीचे बात कर ले हम अपने मार्बल की, कलर कॉम्बिनेशन आप ये देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा कलर कॉम्बिनेशन जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और इस तरफ जो है आपका ड्यूल सिंक रहेगा, साउंड प्रूफ रहेगा और फिटिंग आपको सारी यहाँ पे लगा के दी जाएंगी। विंडो यहाँ पे दिया जा रहा है ताकि वेंटिलेशन प्रॉपर मिले आपको। और इस तरफ भी आपको जो है कैबिनेट्स मिल रहे हैं। आप बात कर लें अपने हम बैक साइड एरिया की, तो आप ये देख सकते हैं काफी स्पेशियस जो है आपको जगह मिल जाती है यहाँ पे। वॉशिंग एरिया जो है आपको मिलता है यहाँ पे, तो काफी स्पेशियस आपको ये वॉशिंग एरिया यहाँ पे मिलने वाला है। साथ ही में आपको ऊपर पूरा प्रॉपर जो है वो ग्रिल कवर यहाँ पे मिलेगा, स्विचेस यहाँ पे दिए गए हैं, टैप फिटिंग आपको लगा के दी जा रही है यहाँ पे। तो काफी स्पेशियस आपका ये वॉशिंग एरिया मिलने वाला है। अब लिए चलते हैं आपको बेडरूम की तरफ। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं आपका ये बेडरूम भी काफी स्पेशियस मिलता है आपको। ऊपर बात कर ले फॉल सीलिंग की भी, तो एक डिजाइनर फॉल सीलिंग जो है हमें यहाँ पे देखने को मिलेगी और एक्सेस रहेगा आपका यहाँ से भी, इस रूम से भी आपका बाहर वॉशिंग एरिया के लिए। अब मैं दिखाना चाहूंगा आपका अपना जो है वॉशरूम भी। तो दोस्तों वॉशरूम का भी साइज देख सकते हैं, काफी स्पेशियस जो है वो आपको वॉशरूम मिलता है यहाँ पे। आपको फुल सीलिंग हाई टाइल्स रहेंगी, सारी वॉशरूम फिटिंग जो है आपको लगा के दी जाएगी। और इसी के साथ मैं आपको दिखाना चाहूंगा आपके जो है अलमीरा, तो अलमीरा भी आप ये देख सकते हैं काफी स्पेस आपको मिल जाता है यहाँ पे अलमीरा में, फुल सीलिंग हाइट अलमीरा रहेंगी आपकी। दोस्तों आइए ले चले अब आपको फर्स्ट फ्लोर पे। तो दोस्तों आप ये स्टेयर्स देख सकते हैं, काफी स्पेशियस जो है वो स्टेयर्स आपको मिल जाती है यहाँ पे। और ये आपको लाइट वर्क जो है वो स्टेयर्स पे भी यहाँ पे नजर आएगा। तो मैं आपसे थोड़ी सी क्षमा चाहूँगा, अभी यहाँ पे जैसे कि मैंने शुरुआत में बताया आपको घर का काम चल रहा है यहाँ पे, तो लाइट वर्क का भी यहाँ पे अभी काम चल रहा है, तो आपको प्रॉपर लाइट जो है वो देखने को नहीं मिलेगी अभी यहाँ पे। तो जैसे ही हम ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे आते हैं तो आप ये अपना स्पेस देख सकते हैं, तो काफ़ी स्पेशियस आपको ये जगह मिल जाती है यहाँ पे। और बात कर लें अब इस तरफ भी, तो आपका ये डबल हाइटेड जो है वो ऊपर रहेगा सीलिंग यहाँ पे। यहाँ पे आप जो है अपना शैंडलियर वो जो है वो लगा सकते हैं यहाँ पे। और सामने की वॉल भी देख सकते हैं, डिजाइनर वॉल आपको मिलती है नीचे से लेके टिल आपकी यहाँ तक। तो काफ़ी स्पेशियस आपका ये एरिया। इसी के साथ बात कर लें, स्टार्टिंग में ही हमें यहाँ पे एक पाउडर रूम जो है वो मिल जाता है। अब आपको लिए चलते हैं आपके बेडरूम्स में भी। बेडरूम में जाने से पहले मैं आपको ये स्पेस दिखाना चाहूँगा यहाँ पे। तो आप इस जगह को जो है एज ए पूजा रूम यूज़ करना चाहें तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर आपके लिए जो पूजा का स्पेस है वो यहाँ पे भी आप आप पूजा रूम जो है वो बना सकते हैं। तो इसी के साथ हम बात कर लेते हैं अपने बेडरूम की भी। तो बेडरूम का आप ये साइज देख सकते हैं, काफ़ी स्पेशियस जो है वो आपको बेडरूम यहाँ पे मिल जाता है। ऊपर बात कर ली जाए फॉल सीलिंग की भी, तो फॉल सीलिंग भी आप ये देख सकते हैं, डिजाइनर फॉल सीलिंग मिलती है आपको। इसी के साथ आपको मैं लेके जाना चाहता हूँ आपके वॉशरूम में भी। तो आप वॉशरूम का भी साइज देख सकते हैं, काफ़ी स्पेशियस आपका ये वॉशरूम रहेगा। तो सेम कनेक्टिविटी रहेगी आपके उस ओपन एरिया से और यहाँ बेडरूम से भी इस वॉशरूम की। और इस तरफ आप ये देख सकते हैं आपको वार्डरोब जो है वो मिल जाते हैं, स्लाइडिंग डोर्स रहेंगे इसकी, ऊपर आपको कैबिनेट्स मिल जाएंगे। तो कंप्लीट सीलिंग हाइट तक आपके ये वार्डरोब्स रहने वाले हैं। यहाँ पे जो है आपको ग्लास लगा के दिया जा रहा है, जो कि आपका ड्रेसिंग टेबल का भी काम करेगा। तो इस रूम के साथ ही हमारी जो है बालकनी अटैच रहेगी। तो आइए पहले लिए चलें आपको बालकनी की तरफ भी। तो आप ये देख सकते हैं आपकी काफ़ी स्पेशियस बालकनी जो है वो मिलती है आपको। और आप ये व्यू देखिए सामने, तो फर्स्ट फ्लोर का व्यू है आपका ये एयरपोर्ट रोड फेसिंग। तो काफ़ी स्पेस मिलता है आपको घर के सामने भी, आप ये देख सकते हैं आपके घर के सामने जो वाइड रोड और जो पार्किंग के लिए जगह मिल रही है, और आगे उसके आगे आपका जो है पार्किंग एरिया और साथ में पार्क आपका। अब बात कर लेते हैं दोस्तों अपने इस स्पेस की, बालकनी की। तो आप ये देखिए काफ़ी स्पेशियस जो है वो बालकनी मिलती है हमें। टफन ग्लास यहाँ पे लगा के दिया जा रहा है, स्टेनलेस स्टील रेलिंग यहाँ पे मिलती है आपको। और फ्रंट जो है वो सारा का सारा ही आपका जो है वो टाइल्ड मिलेगा आपको। और लाइट वर्क आप ये देख सकते हैं, बहुत ही प्यारी जो है लाइट वर्क मिलती है आपको। और इधर भी बात कर ली जाए तो आपको HPLC sheet मिलती है, जो कि इसके जो आउटर लुक को और भी बहुत ही प्यारा बना देती है। तो ओवरऑल आप ये इसका स्पेस देखिए, तो काफ़ी स्पेशियस आपको ये बालकनी यहाँ पे आपको मिलेगी। आइए दोस्तों अब लिए चलें आपको सेकंड और थर्ड बेडरूम की तरफ। तो दोस्तों आप ये सेकंड बेडरूम का स्पेस देख सकते हैं, काफ़ी स्पेशियस आपको ये बेडरूम भी मिलता है। ऊपर बात कर लीजिए फॉल सीलिंग की, तो फॉल सीलिंग भी आप ये देख सकते हैं, डिजाइनर फॉल सीलिंग रहेगी LED lights और प्रोफाइल लाइट्स के साथ। सामने बात कर लीजिए आपको एक बड़ा सा विंडो जो है वो दिया जा रहा है, ताकि आपका रूम के अंदर प्रॉपर वेंटिलेशन सनलाइट मिले आपको। अब दोस्तों लिए चलते हैं आपको थर्ड बेडरूम की तरफ भी। तो थर्ड बेडरूम में भी आप ये स्पेस देख सकते हैं, काफ़ी स्पेशियस आपको ये बेडरूम भी यहाँ पे मिल जाता है। और इधर आपको सामने जो है वार्डरोब्स मिल जाती हैं स्लाइडिंग डोर्स के साथ। कंप्लीट आपका टिल टॉप सीलिंग तक आपके वार्डरोब्स रहेंगे ये। साथ ही में आपको यहाँ पर ड्रेसिंग टेबल भी दिया जा रहा है। और यहाँ पर बात कर ली जाए तो एक आपको LED panel भी मिलता है। अब बात करें हम इस तरफ भी, तो यहाँ पे भी आपको एक बड़ा सा विंडो मिलता है, ताकि आप देख भी पा रहे हैं जैसे कि रूम के अंदर प्रॉपर आपको वेंटिलेशन और सनलाइट मिलता है। अब दिखाना चाहूँगा आपको मैं आपका वॉशरूम। तो वॉशरूम का भी आप ये साइज देख सकते हैं, काफ़ी स्पेशियस जो है वो वॉशरूम मिलता है। नीचे एंटेस के tiles, full ceiling high tiles रहेंगी आपकी, सारी वॉशरूम फिटिंग जो है वो आपको यहाँ पे लगा के दी जाएंगी। तो आइए दोस्तों अब लिए चलें आपको आपके फर्स्ट फ्लोर पे बैक साइड एरिया पे भी। तो दोस्तों बैक साइड में जाने से पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा ये स्पेस भी। तो आप ये देख सकते हैं इस तरह आपको जगह मिल जाती है यहाँ पे। तो इसको आप किचन अगर बनाना चाहें फर्स्ट फ्लोर पे तो वो भी आप बना सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो है फिटिंग सारी आपको किचन की दी गई है यहाँ पे। तो आप अपने हिसाब से इस जगह को यूटिलाइज कर सकते हैं, चाहे आप किचन बना लीजिए इसको, चाहे स्टोर रूम, या फिर आप इसको स्टडी रूम भी बना सकते हैं। आइए लिए चलते हैं अब आपको आपके बैक साइड में ओपन स्पेस की तरफ। तो दोस्तों आप ये स्पेस देख सकते हैं जो आपको फर्स्ट फ्लोर पे बैक साइड पे मिलता है, तो काफ़ी डिसेंट स्पेस यहाँ पे मिल जाता है। अब बात कर लें हम अपने टॉप फ्लोर की भी, तो स्टेयर्स आप ये देख सकते हैं। तो आइए लिए चलते हैं आपको टॉप फ्लोर की तरफ भी। तो दोस्तों आप ये स्पेस देख सकते हैं अपने छत का भी, तो काफ़ी स्पेशियस आपको जगह मिल जाती है। तो आप एक अच्छी खासी जो है पार्टी ऑर्गेनाइज कर सकते हैं यहाँ पे, और सिस्टम पूरा हमने यहाँ पे आपको सेट करके दिया हुआ है। तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पे आपको जो है सीलिंग मिल जाती है यहाँ पे, और आगे भी हम दिखाएंगे आपको। तो यहाँ पे अपने काउंटर्स वगैरह जो है वो लग जाएंगे आपके यहाँ पे। और यहाँ पे भी आपको जो है एक रूम यहाँ पे भी मिलता है आपको, तो आप अपने हिसाब से इस रूम को भी यूटिलाइज कर सकते हैं। या तो आप इसको Servant Room यूज़ कर सकते हैं, या फिर अपने किसी पर्पज़ के लिए भी आप इसको यूटिलाइज कर सकते हैं। तो ये रहा आपका वॉशरूम, तो आप इसका भी स्पेस देखिए, तो काफ़ी स्पेशियस जो है वो आपको वॉशरूम मिल जाता है। फॉल सीलिंग हाई टाइल्स रहेंगी यहाँ पे भी आपकी, और सारी वॉशरूम फिटिंग जो है वो लगा के दी जाएंगी। अगर रूम की हम बात कर लें तो इधर भी आपको जो है फॉल सीलिंग वगैरह और लाइट्स यहाँ पे भी मिल जाती हैं। तो आइए दोस्तों ले चलें आपको आपके सामने बालकनी में भी, जो कि आपकी टॉप फ्लोर पे रहेगी। तो आप यहाँ से भी इसका व्यू देखिए, तो है ना दोस्तों अमेजिंग एयरपोर्ट रोड का व्यू, बहुत शानदार आपका यहाँ से कंप्लीट 200 फीट एयरपोर्ट रोड का व्यू, जो कि आपका ज़ीरकपुर से न्यू चंडीगढ़ की तरफ जा रहा है जरूर। तो एक प्राइम लोकेशन पे दोस्तों ये प्रॉपर्टी, तो हमारे उन दोस्तों के लिए ये परफेक्ट घर रहने वाला है जिनके माइंड में कुछ रेजिडेंशियल कम कमर्शियल दोनों ही तरह से वो प्रॉपर्टी को यूटिलाइज करना चाहते हैं, तो उनके लिए एक शानदार ये एक प्रॉपर्टी। तो दोस्तों बात कर लें इस बालकनी की भी, तो आप ये देख सकते हैं इस तरफ आपको जो है टफन ग्लास यहाँ पे दिया जा रहा है स्टेनलेस स्टील ड्रिलिंग के साथ। और इधर मैं आपको दिखाना चाहूँगा, जैसे कि हम नीचे से देख पा रहे थे, तो एक बहुत ही प्यारी HPLC sheets यहाँ पे लगा के दी गई हैं, वुडन लुक में आपको मिलती हैं ये। और लाइट वर्क भी आप ये देखिए, प्रोफाइल लाइट्स और लाइट वर्क जो है आपको यहाँ पे, अगर आप रात के टाइम पे यहाँ पे इस घर को देखोगे तो बहुत ही प्यारा ये दिखने वाला है आपको। और ऊपर भी आपको जो है लाइट वर्क यहाँ पे भी मिल जाती है। तो दोस्तों इस तरह से आपको जो है ओवरऑल घर मिलेगा आपको ये। तो अब बात कर ली जाए दोस्तों इसके डिमांड की भी, तो बिल्डर की तरफ से जो आस्किंग प्राइस है वो है 3 करोड़ 35 लाख, जो कि नेगोशिएबल रहेगा। तो हमारे जो भी व्यूअर्स इस तरह की प्रॉपर्टी के लिए इंटरेस्टेड हैं, मेरी रिक्वेस्ट है उनसे एक बार ज़रूर इस प्रॉपर्टी को विजिट करें, उनको डेफिनेटली ये पसंद आने वाली है। हम भी कोशिश करेंगे कि बेस्ट से बेस्ट आपको जो है रेट जो है नेगोशिएट करवा के दिया जाए। तो दोस्तों ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे नंबर जो है वो स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रहे हैं, आप हमें कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं और विजिट का शेड्यूल कर सकते हैं। तो आज के लिए मुझे आप इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं नई प्रॉपर्टी पे नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।